हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं Saurabh Dubey Magnet Brains Hindi medium पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे। और जैसा कि अपना चल रहा है पाठ छः रेखाएँ और कोण, और आज की क्लास में हम देखने वाले हैं एनसीईआरटी उदाहरण एक से लेकर तीन तक। पिछले क्लास में हमने सारे कॉन्सेप्ट बात कर लिए थे, मतलब कि कोण भी देख लिया था, कोणों से कोणों के युग्म भी देख लिया था, उससे संबंधित सारी परिभाषाएँ कर लिया था और दो तीन उदाहरण भी किया था हमने। ठीक है, तो आज देखने वाले हम एनसीईआरटी के उदाहरण, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये तीनों उदाहरण हैं। पूरे ध्यान से पूरे फोकस के साथ देखेंगे आज की क्लास आप। तो स्टार्ट किया जाए। स्टार्ट करने से पहले एक छोटी और ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आपके लिए। जैसा कि आपको पता है, मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां hindi medium विद्यार्थियों को मिलती हैं छठी से लेकर बारहवीं क्लास तक की सारी क्लासेज, और वहीं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को मिलती हैं के जी टू ट्वेल्थ सारी क्लासेज, वो भी दोस्त बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब इन क्लासेस को देखने के लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह नहीं करना पड़ता है। ये सारी क्लासेज यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं, इनको देखिए, इनसे ज़बरदस्त पढ़ाई कीजिए, बेहतर मार्क्स लाइए अपने आने वाले एग्जाम में। अपनी बेहतरीन तैयारी करने के लिए आप ग्रैब कर सकते हैं ई बुक्स और ई नोट्स, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, समय आ चुका है उदाहरण संख्या एक को देखने का। बहुत दिन बाद समय आया है ना, क्योंकि पीछे के कॉन्सेप्ट पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। अगर आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता चलता तो ये उदाहरण करने में मज़ा ही नहीं आता है ना। तो यहाँ पर है, आकृति में रेखाएँ PQ और RS परस्पर बिंदु O पर प्रतिच्छेद करती हैं। यदि कोण P, POR अनुपात कोण ROQ बराबर पाँच अनुपात सात है तो सभी कोण ज्ञात करें। यहाँ पर कोणों का अनुपात दिया है POR और ROQ का, इन दोनों कोणों का अनुपात दिया है। पहले तो इन दोनों कोणों को हम ढूंढेंगे, इन दोनों कोणों को ढूंढते हैं। POR की बात कर रहा है, ये रहा POR और ROQ, ROQ, इन दोनों कोणों का अनुपात आपको दिया है। इन दोनों कोणों को देख के क्या लग रहा है, ये कौन से युग्म है? ये लीनियर पेयर है, रैखिक युग्म है। मतलब कि ये एक सरल रेखा के एक तरफ बने कोण है, मतलब इन दोनों कोणों को एक साथ देखा जाए, एक साथ देखा जाए तो कहीं ना कहीं 180 अंश का कोण बनता हुआ नजर आ रहा है। तो यही काम करेंगे। माना क्या लिखेंगे, जब भी अनुपात देता है दोस्त तो क्या करते हैं, x लगाकर इसके साथ लिख लेते हैं। तो सबसे पहले लाइन, माना कोण POR बराबर पाँच एक्स तथा कोण ROQ बराबर सात एक्स है, ROQ बराबर सात एक्स है। अब ध्यान से हम फिगर देखेंगे और देखेंगे कि इन दोनों को जोड़ने पर, क्योंकि एक सरल रेखा के एक तरफ बनने वाले कोण है, इन दोनों को जोड़ने पर 180 अंश का कोण, 180 अंश का कोण कैसा दिखता है, एक सीधी रेखा और यहाँ पर बीच में बिंदु है और यहाँ पर जो कोण बन रहा है ये 180 डिग्री का 180 अंश का कोण है। तो हम इन दोनों कोणों का योगफल करेंगे, angle POR plus angle ROQ equal to 180 डिग्री। कारण बताइए क्यों? कारण लिखना बहुत जरूरी है, नंबर काट लेते हैं टीचर, है ना। तो ये दोनों 180 अंश इसलिए क्योंकि ये रैखिक युग्म अभिगृहित द्वारा हम बोल सकते हैं, पढ़ाया था ना रैखिक युग्म अभिगृहित, मैंने बोला था जब मैं इसका यूज करूंगा तो आपको बताऊंगा रैखिक युग्म अभिगृहित। तो जहां भी ऐसे युग्म बनेंगे दो कोणों को जिनको जोड़ने पर, दो कोणों का ऐसा युग्म जिनको जोड़ने पर 180 अंश आता है, उसको हम बोलते हैं रैखिक युग्म अभिगृहित। क्लियर है बातें? अब इनका मान रखना, पांच एक्स रख दिया यहां पर, यहां पर रख दिया दोस्त सात एक्स, और ये आ गया 180 अंश। पांच और सात जोड़ा तो बारह एक्स आ गया 180 डिग्री, और x का मान यहां से आप निकाल सकते हैं 180 डिग्री डिवाइडेड बाई 12, और ये आ जाएगा 15 अंश। कितना आ जाएगा? 15 अंश। ठीक है, x का मान हमारे पास आ चुका है 15। अब x का मान 15 आ चुका है तो इसका मान निकालेंगे पहले, तो किसका? इसका। X की जगह पर 15 रखेंगे तो एंगल POR कितना आ जाएगा? Angle POR, angle POR, इसका मान आ जाएगा पांच एक्स, मतलब पांच गुणे एक्स। एक्स का मान कितना है दोस्त? 15, तो x की जगह पर 15 रखेंगे, 15 गुणे पांच होता है 75, तो इसका मान आ चुका है POR, इसका मान आ चुका है 75 अंश। कोई डाउट यहां तक? बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। अब देखेंगे किसका, दूसरे वाले का जो जिसका नाम है क्या, ROQ। तो ROQ को निकालेंगे, ये है सात एक्स, एक्स का मान रखेंगे कितना, पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, एक सौ पांच अंश का कोण आ चुका है। तो दोनों ही कोण आ चुके हैं अपने पास, ये 75 अंश का है, 105 अंश का है। दोनों को जोड़ने पे आप देख सकते हैं 180 अंश आपको मिल रहा होगा। इसके साथ ही साथ ये दोनों कोण आपस में किस अनुपात में है, पांच अनुपात सात में है। क्लियर है बातें यहां तक? ठीक है। सभी कोण ज्ञात करना है, मतलब ये भी कोण ज्ञात करना है POS, ये भी कोण ज्ञात करना है SOQ। कैसे, कौन सा नियम, कौन सा रूल लग रहा है, कौन सा नियम लग रहा है, तो देखेंगे ध्यान से। मैं बोल सकता हूं कि ये वाला जो कोण है वो इस कोण के बराबर है। क्यों? बताया था ना कि जब दो रेखाएं आपस में एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं तो यहां बने हुए आमने सामने के कोण आपस में बराबर होते हैं। क्यों? शीर्षाभिमुख कोण, शीर्षाभिमुख कोण। तो यह शीर्षाभिमुख कोण वर्टिकली अपोजिट एंगल, इस नियम के अनुसार क्या होगा, ये दोनों कोण आमने सामने वाले एक दूसरे के क्या होंगे, बराबर होंगे। तो यही काम हम करने वाले हैं, हमें ये पता है, तो इसके बराबर ये वाला हो जाएगा। तो लिखेंगे दोस्त एंगल POR बराबर एंगल क्या, SOQ। क्यों? शीर्षाभिमुख कोण, शीर्षाभिमुख कोण, शीर्षाभिमुख कोण हो जाएगा ये वर्टिकली अपोजिट एंगल।
ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये तो हमें पता ही है पी ओ आर कितना है, पी ओ आर हमारा 75 है तो ये भी 75 हो जाएगा। तो एस ओ क्यू का मान भी कितना आ गया, 75 डिग्री। 75 ये था तो ये भी आ गया 75 डिग्री। कितना आ गया दोस्त, 75 डिग्री। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं हो रहा है? अरे आसान है, इससे आसान और इससे मजेदार चैप्टर कोई हो ही नहीं सकता, है ना। मजा भी आता है ऐसे कोण को ढूंढने में। ये 105 तो ये भी 105 होने वाला है, लेकिन लिखने का तरीका आपको आना चाहिए। तो हम लिखने वाले हैं एंगल पी ओ एस, क्या लिखेंगे, एंगल पी ओ एस बराबर R O Q, angle R O Q. कैसे कोण हो जाएंगे, कैसे कोण हो जाएंगे, ये भी शीर्षाभिमुख कोण हो जाएंगे, शीर्षाभिमुख कोण। अब एक का मान पता है, इसका मान अगर 105 है तो इसका भी मान पी ओ एस का भी मान 105 हो जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे पी ओ एस बराबर आर ओ क्यू की जगह पर 105 डिग्री, 105 अंश लिख देंगे। तो ये दोनों हम, हमारे पास चारों कोण आ चुके हैं। देखो ये फर्स्ट वाला है, ये सेकंड वाला कोण है, ये थर्ड आपके पास आ चुका है यहाँ पर, थर्ड कोण भी आपके पास यहाँ पर आ चुका है। एक दो तीन लाइन बना दो, छोटा सा लिख देता हूँ। और ये है फोर्थ वाला कोण। तो चारों कोण हमारे पास आ चुके हैं इस प्रकार से। अच्छा ये एक बात बताऊं, ऐसे क्वेश्चंस आप नाइन्थ क्लास में तो कर रहे हैं, जब कंपटीशन एग्जाम देंगे आप यूपीएससी का, एसएससी का, या कोई भी स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम जो होता है ना, पुलिस वगैरह का एग्जाम, मतलब आप कहीं भी एग्जाम दे रहे हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे वो प्राइवेट सेक्टर के एग्जाम्स हो, अगर उसमें मैथ्स आ रही है तो ये क्वेश्चंस आपके उस एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। मतलब नाइन्थ क्लास में तो पढ़ रहे हैं, जब आप किसी जॉब की तैयारी करेंगे, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो गवर्नमेंट हो, तो वहाँ भी इस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं। तो ऑलरेडी मैं कई बार बता चुका हूँ कि इस तरह के क्वेश्चंस अभी नहीं, हमेशा के लिए दोस्त आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ रहे होंगे हम आगे, बढ़ेंगे हम दोस्त आगे उदाहरण संख्या दो की तरफ। ये रहा उदाहरण संख्या दो। आकृति में किरण ओ एस रेखा पी ओ क्यू पर खड़ी है। ये पी ओ क्यू एक रेखा है, आकृति में ओ एस जो किरण दिख रही है इस पर खड़ी है। किरण ओ आर और ओ टी क्रमशः ओ आर और ओ टी क्रमशः P O S, P O S मतलब इस वाले पी ओ एस की बात कर रहा है। पी ओ एस का ये समद्विभाजक है, कोण को बराबर बराबर भाग में बांट रहा है ओ आर, मतलब इस पूरे कोण को दो बराबर भाग में कौन बांट रहा है, ये वाला ओ आर। समझ रहे हो बात को, ये वाला ओ आर।
नहीं मान रहा है ये, इसको मैं बोल रहा हूँ रेड रेड चलो, लेकिन ये गद्दारी कर रहा है, गद्दारी नहीं, समझ रहे हो बात को, क्या बोल रहा है? किरण ओ आर और ओ टी क्रमशः पी ओ एस और एंगल एस ओ क्यू के समद्विभाजक हैं। समद्विभाजक का मतलब होता है दो बराबर बराबर भागों में विभाजित करना, ठीक है। तो ये वाला एंगल इस एंगल के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। इसी प्रकार से यहां पर ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर हो जाएगा। इतनी बातें आपको क्लियर हैं, ठीक है। यदि पी ओ एस बराबर एक्स है, बोल रहा है पी ओ एस बराबर क्या है, एक्स है, तो पी ओ एस को ढूंढो और उसको लिख दो एक्स। पी ओ एस यही है ना, P O S, pause, P O S, ये पूरा का पूरा एंगल, ये पूरा का पूरा एंगल, ये वाला, ये वाला एंगल कितना है, एक्स है, पूरा एंगल। ये मत सोचना कि यहां एक्स लिखा है तो इतना एक्स है, नहीं, ये पूरा एंगल कितना है, एक्स है। तो आर ओ टी ज्ञात कीजिए। आर ओ टी कहाँ है, R O T, R O T आपसे ये वाला पूछ रहा है, जो मैं कौन से कलर से कर दूं, ग्रीन कलर से। ये पूछ रहा है आर ओ टी कितना होगा। क्वेश्चन समझ में आ चुका है, स्टार्ट कर दें अब, ठीक है। ठीक है दोस्त, चलो आओ इसको खेलते हैं। यहां देखो, बहुत ही आसान तरीके से इसको मैं बताने वाला हूं, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से, बिल्कुल जबरदस्त। यहां देखो, अगर मैंने इसको बोल दिया एंगल वन, क्योंकि ये वाला और ये वाला आपस में बराबर है, बराबर है, क्योंकि ये कोण समद्विभाजक है। देखो समझो इसको, ये जो कोण दिख रहा है आपको पीला पीला वाला, ये वाला येलो कलर का, ये जो लाइन जा रही है, ये इस पूरे कोण को दो बराबर बराबर हिस्सों में क्या कर रही है, तोड़ रही है, दो बराबर। तो ये वाला कोण और ये वाला कोण आपस में बराबर हैं। इसका नाम अगर मैंने एंगल वन रख दिया तो ये वाला भी कितना हो जाएगा, एंगल वन। क्लियर है बातें? ऐसे ही ऐसे ही इधर देखो, ये जो ये जो ओटी लाइन जा रही है, ओटी किरण जा रही है ऐसे करके, ये इस पूरे कोण को, इस पूरे कोण को यहां से लेके यहां तक, ये जो कोण बन रहा है इसको दो बराबर बराबर भागों में विभाजित कर रही है। मतलब कि ओटी यहां पर समद्विभाजक कर रही है, समद्विभाजक लाइन है। तो हम बोल सकते हैं कि अगर ये एंगल दो हुआ तो ये वाला भी एंगल दो हो जाएगा। आसान है, क्लियर है, बात समझ में आ चुकी है कि ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं तो इनका नाम कोण एक कोण एक रख दिया, और ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं तो इनका नाम कोण दो कोण दो रख दिया। क्लियर? ठीक है। <clears throat> अब यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर दोस्त आप देख सकते हैं कि ये यहां से लेकर यहां तक ये वाला कोण पूरा का पूरा कितना है, एक्स है। तो मतलब कोण एक और कोण एक को जोड़ने पर ये पूरा कोण कितना मिल जाएगा, एक्स। तो लिखेंगे यहां पर, सबसे पहले लिखेंगे कोण पूरा कोण कितना है? P O S. P O S को देखो, पी ओ एस को एक बार देखो, P O S, P O S दिख गया। P O S, P O S को क्या लिख सकता हूं? इतना धन इतना, मतलब P O R, P O R धन दूसरा क्या? आर ओ एस। सबका मान लिखेंगे जो जो माना है हमने। पी ओ एस तो एक्स दिया है हमें, एक्स दिया है कि पी ओ एस का मान कितना है, एक्स है। पी ओ आर और आर ओ एस को मैंने मान लिया कितना कितना, एंगल वन, एंगल वन, कोण एक धन कोण एक। तो कोण एक कितनी बार आ चुका है? कोण एक दो बार आ चुका है, तो इसको हम बोलेंगे दो कोण एक। कोण एक का मान निकालेंगे यहां से तो आ जाएगा एक्स बटे दो। एक बात समझेंगे, एक बात समझेंगे, ये मत सोचना कि ऐसे कोण एक धन कोण एक कोण दो हो जाएगा, ये मत सोचना। ये जैसे ए बी सी डी होता है ना मैथ्स में, वैसे ही है, ए ए दो ए, तो कोण एक कोण एक, दो बार कोण एक, दो बार कोण एक। ये मानने का तरीका है। जैसे हम ए बी सी डी मान, मानते हैं वैसे ही कोण एक, कोण दो, कोण तीन, कोण चार, तो इनको आपस में कभी ऐसे मत जोड़ देना कि एक और एक दो हो गया, नहीं। क्लियर है बातें? ठीक है, यहां तक कोई डाउट नहीं है, सब कुछ क्लियर, ठीक है। अब देखो इन सभी कोणों को अगर मैं जोड़ता हूं, ये जो चार कोण दिख रहे हैं यहां से लेके यहां तक, इन सभी कोणों को अगर जोड़ा जाए तो 180 अंश मिलेगा या नहीं मिलेगा? मिल जाएगा। तो हम क्या करने वाले हैं, हम लिखने वाले हैं कि कोण पूरा, पहले इनका सही वाला नाम लिखो, इसका नाम क्या है? पी ओ आर, कोण पी ओ आर धन कोण, इसका नाम क्या है? आर ओ एस, कोण आर ओ एस धन, इसका नाम क्या है दोस्त? S O T, S O T धन, इसका नाम क्या है? टी ओ क्यू, तो लिख देंगे टी ओ क्यू। इन सभी को जोड़ने पर 180 अंश बन चुका है। कारण क्या लिखेंगे? कारण ये नहीं लिखना है कि रैखिक युग्म, युग्म में केवल दो कोण आते हैं। यहां पर लिखेंगे सरल रेखा के एक तरफ बने हुए कोण, सरल रेखा के एक और एक तरफ के कोण। तो कोई भी सरल रेखा अगर है, ये एक सरल रेखा है, इसके एक तरफ के कोणों का सम योगफल कितना हो जाएगा? 180 अंश आपका योगफल आ जाएगा। क्लियर है बातें? सबका मान रखेंगे। पी ओ आर और आर ओ एस, ये एंगल वन, ये भी एंगल वन, तो लिखेंगे इसकी जगह पर कोण एक, इसकी जगह पर भी कोण एक, इसकी जगह पर कोण दो और इसकी जगह पर भी कोण दो, 180 अंश आ गया।
दो बार कोण एक आ रहा है तो लिखेंगे दो बार कोण एक धन दो बार कोण दो, कितना आ जाएगा, 180 अंश आ जाएगा। कोई दिक्कत वाली बात यहाँ तक नहीं है, क्लियर है बातें। दो बार कोण एक धन दो बार कोण दो 180 अंश आ गया, ठीक है। तो दो कॉमन ले लें अगर, कोण एक धन कोण दो, ये कितना आ जाएगा, 180 अंश बटे दो, बटे दो नहीं, अगली लाइन में बटे दो करेंगे, ये दो जाएगा उधर बटे में हो जाएगा। तो हम लिख सकते हैं दोस्त कोण एक धन कोण दो, ये देखो ये दो उधर जाके भाग करेगा, 180 बटे दो कितना आ जाएगा, 90 अंश आ जाएगा, 90 अंश आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान से देखें अगर आप, तो एक धन दो को, एक धन दो को क्या मैं इस कोण का नाम दे सकता हूं, किस, हाँ, कोण एक धन कोण दो को, इसको, ये जो आपको दिख रहा है, क्या मैं इसका नाम दे सकता हूं, ये वाला, ये वाला, ये वाला आपको कोण एक धन कोण दो दिख रहा है क्या, इतना धन इतना, इसको मैं नाम दे सकता हूं आर ओ टी। तो इसको बोल देंगे कोण एक धन कोण दो को आर ओ टी बराबर कितना आ गया, 90 अंश। 90 अंश आ चुका है। किसका नाम, किसका मान, नाम नहीं, आर ओ टी का। यही पूछ रहा था। तो सर इसका क्या यूज हुआ, इसका कोई यूज नहीं हुआ है दोस्त, इसका कोई यूज नहीं हुआ है, तो फिर निकाला क्यों, हो सकता था आगे यूज हो जाता, तो निकाल दिए तो उसमें कोई गलत बात नहीं है। क्लियर है चीजें, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो x ऐसे ही दिया था, x का कोई यहां पर खास मतलब नहीं है। आ रही है बात समझ में? X का यहां पर कोई खास मतलब नहीं है, क्योंकि आपसे आर ओ टी पूछ रहा था, तो निकाल दिया तो भी ठीक है, नहीं निकालेंगे तो भी एक बार को चल जाएगा। तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और हम आगे की तरफ बढ़ रहे होंगे। तो ठीक है, आई होप कि आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। बढ़ते हैं अपने अगले एग्जाम्पल की तरफ, उदाहरण संख्या 3 की तरफ। तो ये रहा उदाहरण संख्या 3। इसमें बात हो रही है आकृति में O P, O Q, O R और ओ एस चार किरणें हैं। तो चारों किरणें आपको दिख रही होंगी, चार तरफ जा रही हैं ये, ठीक है। सिद्ध कीजिए कि पी ओ क्यू कोण पी ओ क्यू धन कोण क्यू ओ आर धन कोण एस ओ आर धन कोण पी ओ एस बराबर 360 डिग्री है। सिद्ध आपको ये करना है कि ये जो चार कोण बन रहे हैं, 1 2 3 4, इन चारों कोणों का मान जो है वो 360 अंश के बराबर है। आइए देखते हैं इसको कैसे सिद्ध करेंगे। इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें आपको एक रचना करनी पड़ेगी। रचना क्या है ध्यान से देखें। इसमें मैंने इसके समांतर, समांतर नहीं, ये जो रेखा है इस रेखा को सीधे सीधे आगे की तरफ बढ़ा दिया, ठीक है। इस रेखा को अपनी तरफ और बढ़ा दिया, मतलब इसको एक सरल रेखा में बना दिया पूरा का पूरा, जिससे कि मैं बता दूंगा कि ऊपर का कोण 180 अंश का हो गया, नीचे के सभी कोण 180 अंश के हो गए, मतलब ये सभी कोण मिलाकर 180 धन 180 बराबर 360 हो गए। बस इतना काम करना है। लिखने का तरीका क्या होना चाहिए, आइए देखते हैं, समझते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर रचना किया है हमने सबसे पहले, तो रचना लिखेंगे। रचना, रचना क्या किया, ये OQ था, OQ को OM तक बढ़ा दिया, यहाँ M बोल दिया, तो लिखेंगे रेखा, या ए, रेखा तो नहीं था, किरण था, तो किरण लिखेंगे। OQ किरण था ना, किरण OQ को बिंदु M तक बढ़ाया, M तक बढ़ाया या खींचा, कुछ भी लिख सकते हैं, इतना चलता है, एक्सटेंड किया। ठीक है, क्लियर है बात इतनी। अब इसको हम कैसे सिद्ध करने वाले हैं, सबसे पहले ऊपर देखो, इन दोनों कोणों को देखो, इन दोनों कोणों को देखो, इनका नाम लिखो। Angle POQ, angle POQ धन, इधर वाले का क्या नाम है, मेरी तरफ वाले का POM, angle POM। ठीक है, इन दोनों कोणों को एक साथ देखेंगे तो इनको बोलेंगे 180 डिग्री। दो ही कोण है तो आप लिख सकते हैं रैखिक युग्म अभिगृहित। दो ही कोण है दोस्त तो आप लिख सकते हैं रैखिक युग्म अभिगृहित। क्लियर है बात, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसे ही नीचे वाले कोणों को देखें तो इसका नाम है MOS। क्या नाम है, MOS धन, इस ऊपर वाले को समीकरण एक बनाएंगे और MOS इसका नाम हो गया। इसका नाम क्या है, SOR, तो लिखेंगे एंगल SOR धन, और आखिरी वाले का इसका नाम क्या है, ROQ, तो कोण ROQ बराबर 180 डिग्री यहां भी हो गया। यहां लिखेंगे सरल रेखा के एक तरफ के कोण, सरल रेखा के एक तरफ के कोण, एक तरफ बनने वाले कोण या एक तरफ के कोण, ऐसे लिख देंगे इनको। क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक नहीं है, सब कुछ क्लियर है। और इसको हम बना देंगे दोस्त समीकरण संख्या दो, इसको बना देंगे समीकरण संख्या दो। इन दोनों समीकरणों को जोड़ेंगे, अपने आप ये सिद्ध होके बाहर आ जाएगा। इन दोनों समीकरणों को जोड़ दो, समीकरण वन प्लस, पूरा लिखो ढंग से, समीकरण एक और समीकरण दो को जोड़ने पर, को जोड़ने पर, इन दोनों को जोड़ेंगे और देखेंगे क्या आ रहा है। जब इसको जोड़ेंगे, जोड़ने का मतलब समझते हो ना, समीकरण कैसे जोड़ते हैं, जो बाईं तरफ है बाईं तरफ वाले में जुड़ जाएगा, जो दाईं तरफ 180 है वो दाईं तरफ के 180 में जुड़ जाएगा। तो पहले बाईं तरफ वालों को लिख लो, एंगल POQ धन एंगल POM धन एम अच्छे से लिखेंगे पी ओ एम, तो ऊपर वाला लिख लिया P O Q P O M, अब नीचे वाले इन तीनों को लिखेंगे धन एंगल एम ओ एस धन एस ओ आर धन आर ओ क्यू बराबर। अब देख सकते हैं आप दाईं तरफ क्या लिखा है, यहाँ भी 180 है और यहाँ भी 180 है, तो दाएँ पक्ष में जो भी चीजें लिखी हुई हैं उनको एक साथ जोड़ेंगे, तो 180 धन 180। ध्यान देना थोड़ा सा, यहाँ ध्यान देंगे। अगर आप एक साथ इन दोनों कोणों को देख पा रहे हो, इन दोनों कोणों को एक साथ, तो ये है पी ओ एम और इसका नाम क्या है, एम ओ एस। तो यहां ध्यान से देखो, यही तो दोनों हैं, पी ओ एम और एम ओ एस। तो इन दोनों कोणों को जोड़कर एक साथ, इन दोनों कोणों को जोड़कर एक साथ क्या लिख सकता हूं मैं, पी ओ एस। तो इन दोनों कोणों की जगह, इसकी जगह पर हम लिख सकते हैं क्या, पी ओ एस। क्यों लिख सकते हैं, एक बार फिर से देखेंगे। पी ओ एम यहां से यहां तक धन एम ओ एस, तो पूरा पूरा कितना हो जाएगा, पूरा पूरा कितना हो जाएगा, पी ओ एस। तो इसको तो ऐसे ही रहने देंगे, पी ओ क्यू को एंगल पी ओ क्यू धन, इसकी जगह लिख देंगे एंगल पी ओ एस। इन दोनों की जगह क्या लिख दिया, पी ओ एस। इसकी जगह यही रहेगा एस ओ आर धन आर ओ क्यू। कहने का मतलब है जो हमने खुद से रचना किया था ये वाली लाइन, इसको गायब करना था, एम को गायब करना था। जहां भी एम दिख रहा था इनको आपस में जोड़ वोड़ के क्या लिख दिया, यहाँ देखो यहाँ भी एम है, यहाँ भी एम है, एम गायब कर दो, पी ओ एस मिल जाएगा आपको। वहां भी देख सकते हो, यहाँ भी देख सकते हो। तो ये चारों कोणों का योगफल 180 धन 180 360 डिग्री का बन जाएगा। क्या यही सिद्ध करना था, एक बार देखेंगे। पी ओ क्यू ये मिल गया, पी ओ एस ये मिल गया, एस ओ आर ये मिल गया और क्यू ओ आर ये मिल गया, 360 डिग्री का बन चुका है। तो ये सिद्ध हो चुका है। एक बार इसका भी स्क्रीनशॉट लेंगे। क्लियर है? देखो एनसीईआरटी में अभी जैसे हमने क्वेश्चन दो किया था, ये वाला जो क्वेश्चन कराया था मैंने क्वेश्चन टू, एनसीईआरटी में इसका सॉल्यूशन देखेंगे, बड़ा ही हैवी किया है। और भी कुछ सवाल हैं एनसीईआरटी या अदर बुक्स में, दूसरी किताबों में भी देखेंगे तो वहां पे खतरनाक सॉल्यूशन कराया गया है। इस तरह से समझाऊंगा आपको कि 100% हर एक क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन तरह से आपको समझ में आने वाला है। याद रखना ये वाला एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक ये वाला एग्जाम्पल और एक प्रश्नावली जो 6.1 है उसका प्रश्न संख्या 6, ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जब मैं कराऊंगा तो दोबारा भी बताऊंगा आपको कि ये क्वेश्चन कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाला है। तो समझ गए, कराने का एक तरीका होता है, उसी तरीके से मैं आपको समझा रहा हूँ हर एक चीज़, मतलब कि ज़्यादा मुश्किल ना लगे इस तरह से समझा रहा हूँ हर एक क्वेश्चन को। क्लियर है बातें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सब कुछ एकदम ज़बरदस्त चल रहा है। एक बार बताएंगे कमेंट के माध्यम से कि सर सब कुछ समझ में आ रहा है, कहीं से कहीं तक कोई दिक्कत वाली बात, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। ठीक है, तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया दोस्तों लाइक कर देंगे, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करेंगे और अपने प्यारे बेहतरीन से कमेंट्स करना हमेशा की तरह नहीं भूलेंगे, है ना। हमेशा की तरह नहीं भूलेंगे, ये तो गलत बोल दिया मैंने, मतलब अपने प्यारे से कमेंट्स करना कभी नहीं भूलेंगे। ठीक है, तो एक छोटी और ज़रूरी बात आपके लिए, जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन और ये हमारे टॉप कोर्सेज है जो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में उपलब्ध हैं। यहाँ पर cbse बोर्ड के साथ साथ हम अदर स्टेट बोर्ड्स भी कवर कराते हैं, जिसमें Delhi board, bihar board, UP, mb और राजस्थान बोर्ड है। इसके साथ साथ हम वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की भी क्लासेस प्रोवाइड कराते हैं। आप हमें अदर सोशल मीडिया नेटवर्क से फॉलो करना नहीं भूलेंगे और साथ में अपनी बेहतरीन तैयारी करने के लिए ई नोट्स और ई बुक्स को ग्रैब करना नहीं भूलेंगे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के लिए इतना ही था, अपना ध्यान रखेंगे। Thank you so much.